Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community में। मैं हूं अभिषेक गौरहा और हम डील कर रहे हैं current affairs on a weekly basis. आज हम डील करने वाले हैं अगस्त महीने के पहले हफ्ते के लिए हमारी समसामयिकी घटनाएं जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे लिए महत्वपूर्ण होंगी। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। ये जो आपका current affairs होंगे अगस्त के पहले हफ्ते के नाम से तो आप लोगों को जरूर मिल रही हैं, लेकिन ये जो current affairs होंगी ये होंगी आपकी 28 जुलाई से लेकर के फोर्थ ऑफ अगस्त तक के ये क्या होंगे current affairs आप लोगों को देखने को मिलेंगे। सबसे पहला जो हमारा फॉर्मेट है उसी फॉर्मेट में हम शुरू करेंगे। पहला जो हमारे लिए रहेगा टॉपिक वो रहेगा इस हफ्ते क्या-क्या हमारे देश में हमारे लिए, हमारे देश या फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारे लिए वे महत्वपूर्ण समसामयिकी घटनाएं जो हमारे एग्जाम के लिए उपयोगी हो सकती हैं। सबसे पहला है India's first three D printed school, दूसरा है सुप्रीम कोर्ट्स लैंडमार्क डिसीजन। ये दो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है। भारत का पहला थ्री डी स्कूल ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में बनाया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजातियों वर्ग के अंदर में वर्गीकरण करने का एक निर्णय दिया है। इसके बारे में थोड़ा सा हम इंफॉर्मेशन देखेंगे। फिर हम देखेंगे चर्चित व्यक्तियों के बारे में, कोई ऐसे चर्चित व्यक्ति जो हमारे इस हफ्ते महत्वपूर्ण रहे हैं। ये कौन-कौन है? रोहन बोपन्ना है, ओम प्रकाश माथुर है, अभिनव बिंद्रा है और लेफ्टिनेंट जनरल साधना सक्सेना है। इन सभी के बारे में हम इंफॉर्मेशन देखेंगे। इसके बाद हम देखेंगे क्या हमारे पास में कोई चर्चित स्थान है क्या जो महत्वपूर्ण होंगे, तो बिल्कुल हमारे लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है आपका क्या, चराई मैदान जो कि असम में है। क्या है आगे देखेंगे। इसके बाद में क्या हमारे पास कोई महत्वपूर्ण दिवस, सम्मान, रिपोर्ट्स या फिर पुरस्कार है, तो बिल्कुल हमारे पास में है वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे। दूसरा है आपका world day against trafficking in person यानी कि विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस। दूसरा है आपका मानव तस्करी का, आ, मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस। इसके बाद में है वैश्विक बाघ दिवस यानी कि ग्लोबल टाइगर डे। और अंतिम में आपके पास में है विश्व व्यापारी वेब डे, व्यापी वेब डे या फिर इसे आप वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि डब्ल्यू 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 जो हम पढ़ते हैं शुरू से, उसका भी एक दिवस हाल ही में आयोजित किया गया था या मनाया गया था, उसके बारे में देखेंगे। स्पोर्ट्स सेक्शन हमारे लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा आज के इस सेशन में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा इंफॉर्मेशन पेरिस ओलंपिक्स के बारे में, फिर हम देखेंगे टी ट्वेंटी एशिया कप 2025 के बारे में, और फिर हम देखेंगे 2024 में हुए हाल ही में विमेंस टी ट्वेंटी के जो एशिया कप थे उसके बारे में। फिर हमारे पास में मिसलिनियस या फिर विविध तथ्य एक है नोमैडिक फेस्टिवल का। नोमैडिक फेस्टिवल जो लेह लद्दाख में मनाया जाता है, उसका चौथा संस्करण हाल ही में आयोजित किया गया था। तो ये सारी चीजों को आज हमको देखना है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला है हमारा इस हफ्ते की जो महत्वपूर्ण चीजें हैं उसमें सबसे पहला है आपका भारत का पहला three D printed school, government secondary school Pachin, Itanagar, Arunachal Pradesh, Bharat का पहला थ्री डी स्कूल बन गया है। दो महीने पहले यहाँ का जो स्कूल था, ये आपका गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल पचिन का, इसमें आग लग गई थी, जिसके बाद पूरा का पूरा बिल्डिंग ही क्या हो गया था, ध्वस्त हो गया था। और अर्जेंसी को देखते हुए जल्द से जल्द यहाँ पर बिल्डिंग निर्माण के लिए थ्री डी प्रिंटिंग के मेथड से यूज करके क्या किया गया है, इस गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल को फिर से बनाया गया है। और बनाने के साथ ही ये भारत का पहला क्या बन गया है, थ्री डी प्रिंटेड स्कूल बन गया है। इसके साथ ही हमें कुछ एक दो और इंफॉर्मेशन जाननी है, जैसे भारत का जो पहला three D printed post office था वो 2023 में बेंगलुरु में क्या किया गया था, इनॉग्रेट किया गया था। उसी प्रकार भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड हाउस, यानी कि India's first three D printed house build by IIT Madras startup Tvasta was inaugurated on campus 2021, यानी कि थ्री डी प्रिंटेड घर को पहली बार आईआईटी मद्रास में 2021 में क्या किया गया था, इनॉग्रेट किया गया था। उसी प्रकार जो पहला थ्री डी प्रिंटेड आपका क्या था, पोस्ट ऑफिस था, उसे बेंगलुरु में 2023 में इनॉग्रेट किया गया था। हाल ही में भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड क्या स्कूल इनॉग्रेट किया गया है, कहाँ, ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में। और ये कौन सा स्कूल है, गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल पचिन नामक जगह पर, जो ईटानगर में है, जो कहाँ पर है, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है। इसके साथ ही हाल ही में world's first rocket Agnibaan sorted powered by fully 3D printed engine was also launched in India in 2024 itself, यानी कि 3D printed घर, 3D printed घर के बाद 3D printed post office और 3D printed post office के बाद में 3D printed school, और इन सभी के साथ में पहला रॉकेट जो कि 3D printed engine के साथ में लॉन्च किया गया था, जिसका नाम है क्या, अग्निबाण सॉर्टेड। ये भी भारत ने विश्व को एक क्या दी है, सौगात दी है। तो ये सभी आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, है ना। तो अगर आपसे पूछा जाए कि विश्व का पहला ऐसा रॉकेट जो थ्री डी प्रिंटेड इंजन द्वारा लॉन्च किया गया था उसका नाम क्या है, तो इसका नाम है क्या, अग्निबाण सॉर्टेड। और सॉर्टेड का फुल फॉर्म क्या है, सब ऑर्बिटल टेक्नोलॉजिकल डेमोन्स्ट्रेटर। ये आप लोगों को याद होना चाहिए, हालांकि इसे हमने अपने पहले भी वीडियोस में डील किया हुआ है। दूसरा जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए है वो है आपका सुप्रीम कोर्ट का।
लैंडमार्क डिसीजन आया है, किसमें? जो आपका अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जाति वर्ग के आरक्षण से संबंधित है। इसके बारे में क्या है थोड़ा सा हम इंफॉर्मेशन देखने की कोशिश करते हैं। अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के उपवर्गीकरण पर भारत के सर्वोच्च न्यायालय का ऐतिहासिक निर्णय आया है। तो ये डायरेक्टली अगर आपसे पूछा जाए ये डिसीजन किस चीज पर बेस्ड है, तो ये आपका sub categorisation of schedule caste and scheduled tribe के ऊपर ये डिसीजन दिया गया है। एक ऐतिहासिक निर्णय में सर्वोच्च न्यायालय की सात न्यायाधीशों की पीठ ने गुरुवार यानी कि एक अगस्त को अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के कोटा के संचालन के तरीके को फिर से परिभाषित किया है। यानी कि ये जो आपका आरक्षण में अनुसूचित जाति और जनजाति के कोटे को किस तरीके से उन्हें दिया जाएगा, इसे दोबारा से क्या किया गया है, परिभाषित किया गया है। और ये ऐसा पहली बार हो रहा है 1950 में संविधान में आरक्षण की शुरुआत के बाद ये पहली बार है। तो किस चीज पर डिसीजन दिया गया है? सब कैटेगराइजेशन के ऊपर। यानी कि ठीक है, पहले इसको पूरा डिटेल में देखते हैं क्या है हमारे पास इंफॉर्मेशन, फिर हम इसको समझने की और डिटेल में कोशिश करेंगे। In a 6-1 ruling, the bench headed by Chief Justice of India D.Y. Chandrachud permitted states to create sub classification within SCs and ST categories for purpose of according wider protections through fixed sub quotas to the most backward communities within these categories. यानी कि अब जो राज्य होंगे, जो भी आपके राज्य हैं भारत के, उन सभी के पास एक अधिकार और बढ़ जाएगा कि वो जो एससीज और एसटीज की लिस्ट है उनमें से भी जो अत्यधिक क्या है पिछड़े हैं उनको उनको क्या किया जाता है, उनका सब कैटेगराइज करके उन्हें प्राथमिकता दी जा सकती है किसमें, आरक्षण में। उदाहरण के लिए अगर एसटी वर्ग की हम बात करें तो एसटी कोई एक होमोजीनियस वर्ग नहीं है, यानी कि कोई एक क्लास नहीं है। एसटी क्या है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, यानी कि जो जनजातियों को एक अनुसूची में लिस्ट किया गया है। इट इज अ लिस्ट, एक क्या है ये लिस्ट है जिसमें हमें क्या मिलती है, जनजातियों का उल्लेख मिलता है, जिनको क्या करना है, उनके पिछड़ेपन से बाहर निकाल करके उन्हें समाज की मुख्य धारा में जोड़ना है। उन जनजातियों की एक लिस्ट होती है, उस लिस्ट को हम बोलते हैं क्या, शेड्यूल्ड ट्राइब्स। उस लिस्ट में मेंशन जितने भी ट्राइब्स हैं उनको हम बोलते हैं शेड्यूल्ड ट्राइब्स। इसका ये मतलब नहीं है कि ये पूरा का पूरा एक क्या है, कैटेगराइजेशन है, मतलब शेड्यूल्ड कास्ट जैसी कोई चीज होती है या शेड्यूल्ड ट्राइब जैसी कोई चीज होती है, ऐसा नहीं है।
अब मानते हैं कि अगर शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब के अंदर में X Y Z A B C D इतने ट्राइब्स को, ये अलग-अलग ट्राइब्स हैं जिनको क्या किया गया है, शेड्यूल्ड किया गया है या फिर अनुसूची में उस लिस्ट में शामिल किया गया है। और इसमें से भी जो ए, सी और डी है ये अत्यंत ही ज्यादा क्या है, पिछड़े हुए जनजातीय समूह हैं। लेकिन जो एक्स, वाई, जेड और बी है ये सभी वैसे आपके आदिवासी जनजातीय समूह हैं जो समाज की मुख्य धारा तरफ बढ़ चुके हैं या फिर वो उतने ज्यादा पिछड़े हुए नहीं है। तो अब इन तीनों का क्या कर दिया जाएगा, सब कैटेगराइजेशन कर दिया जाएगा। और एक उदाहरण के तौर पर अगर 100 में से 40% आरक्षण किन्हें दिया जा रहा है, जितने भी जो ट्राइब्स हैं जिनको इस शेड्यूल्ड ट्राइब की लिस्ट में शामिल किया गया है उन सभी को 40% का अगर आरक्षण दिया जा रहा है तो इस 40% में से भी मान सकते हैं आप अगर ये 40% का भी 15%, ये सब उदाहरण के लिए है ना, 15% केवल और केवल इन तीनों को दिया जाएगा, ए, ए, सी और डी, यानी कि जो कैटेगरी के अंदर में भी क्या है, अत्यंत ज्यादा पिछड़े हुए हैं, उनका सब कैटेगराइजेशन किया जा सकेगा किसके द्वारा, राज्यों के द्वारा। ये निर्णय लिया गया है किसके द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, ठीक है, ताकि एक क्या हो सके, wider protection through fixed sub quotas to most backward communities within these categories. ये पूरी की पूरी यहाँ पर बात की गई है किसके द्वारा, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। इस डिसीजन के द्वारा क्या हुआ है, this overturns the apex court's 2004 decision in E V Chinnaiah versus state of Andhra in which it had held that SCs and STs list a homogeneous group that cannot be divided further. यानी कि इस डिसीजन के बाद में जो ई वी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य के निर्णय था सर्वोच्च न्यायालय का 2004 का, उसका फैसला पलट दिया गया है, जिसमें बोला गया है कि एससी और एसटी एक क्या होता है, समजातीय समूह है, सजातीय समूह है, यानी कि होमोजीनियस एक क्या है आपका ग्रुप है। लेकिन अभी क्या बोला गया है, it is not a homogeneous group, it is a heterogeneous group, यानी कि इसके भी अलग-अलग जो जैसे इसमें अलग-अलग कास्ट्स हैं।
वे सभी डिफर कर सकते हैं अलग अलग सोशल, इकोनॉमिकल और पॉलिटिकल कैटेगरीज में, यानी कि ये सभी अलग अलग हैं। अलग अलग जातियों को एक किस्में अनुसूची में लिखित किया गया है, उल्लेखित किया गया है, जिस सूची को हम क्या बोलते हैं, अनुसूचित जातियों का अनुसूची, है ना। तो इसमें भी जो अत्यंत पिछड़े होंगे उनको क्या किया जाएगा, सब कैटेगराइज करके प्राथमिकता दी जाएगी। जो अभी तक इस ओवरऑल एससी वर्ग को जितना कोटा मिल रहा था, एसटी वर्ग को जितना कोटा मिल रहा था, उस कोटा के अंदर में ही क्या किया जाएगा, चिन्हांकित करके इन्हें और ज्यादा क्या दिया जाएगा, कोटा दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद में जो आपका ये जो पूरा का पूरा निर्णय आया है, ये आया है आपका Davinder Singh versus state of Punjab का केस था, जिसके अगेंस्ट में ये दविंदर सिंह ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी 2020 में, और 2020 के बाद से ही ये मुद्दा सामने आया था, जिसपे ये डिसीजन फाइनली 2024 में ले लिया गया है। अब ये जो आपका पूरा का पूरा डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लिया गया, इसमें मुख्यतः जो आपके अनुच्छेद आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं वो है आपका अनुच्छेद 341, अनुच्छेद क्रमांक 15 और अनुच्छेद क्रमांक 16। क्योंकि अनुच्छेद 341 जो है इसमें बताया गया है कि शेड्यूल कास्ट या फिर शेड्यूल ट्राइब्स का जो आपका एक लिस्ट होगा उसे जारी करने वाला कौन होगा, प्रेसिडेंट होगा, राष्ट्रपति। किसके माध्यम से करेगा, पब्लिक नोटिफिकेशन के माध्यम से, है ना। और इसमें किसी भी नाम को जोड़ना या फिर घटाने का काम कर सकता है कौन, पार्लियामेंट। यानी कि किसी आदिवासी समूह या फिर किसी पिछड़े वर्ग को इसमें शामिल करने का काम कौन कर सकता है, तो वो कर सकता है आपका कौन, जो पार्लियामेंट है। लेकिन अब क्या हो जाएगा, जो आपका पंद्रहवा और सोलहवां आपका आर्टिकल है संविधान का, भारतीय संविधान का, इसके तहत जो राज्य होंगे, स्टेट्स जो हैं हमारी, उनको ये पावर मिल जाएगी कि वो अब क्या कर सकते हैं, इस लिस्ट में वर्गीकरण कर सकते हैं, सब क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, सब कैटेगराइजेशन कर सकते हैं। तो जो मेन तीन आपके आर्टिकल्स हैं जो इससे रिलेटेड हो जाएंगे वो है आपका आर्टिकल 341, आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। आगे चलते हैं, पीपल इन न्यूज, यानी कि इस महीने, इस हफ्ते हमारे लिए जो महत्वपूर्ण लोग रहे हैं उनके हम उनके बारे में भी हम देख लेते हैं। सबसे पहले है हमारे रोहन बोपन्ना। रोहन बोपन्ना हमारे भारत के चहेते टेनिस प्लेयर हैं। Star tennis player of India announced his retirement from tennis after getting defeated at Paris Olympics. Paris Olympics में हार का सामना करने के बाद में रोहन बोपन्ना ने टेनिस से क्या कर लिया है, रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। और ये घोषणा करने के बाद इनके बारे में बहुत ज्यादा चर्चा होने लगी है। इनके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। इसी साल 2024 में ही इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीता है मेंस डबल्स में। किसके साथ में? मैथ्यू एबडन के साथ में, जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। यानी कि मैथ्यू एबडन और रोह-, रोहन बोपन्ना ने ऑस्ट्रेलियन ओपन का ग्रैंड स्लैम मेंस डबल का जीता है। और ये जीतने के साथ साथ हमारे जो रोहन बोपन्ना है उन्होंने एक रिकॉर्ड कायम कर दिया है। ये सर्वाधिक, अ, ये माफ कीजिएगा, ये, अ, ग्रैंड स्लैम के मेंस डबल में रैंक 1 रहने वाले सबसे उम्र दराज व्यक्ति बन गए हैं। यानी कि grand slam number 1 men's double के नंबर 1 रहने वाले सबसे ज्यादा उम्र के कौन बन गए हैं व्यक्ति? रोहन बोपन्ना बन गए हैं। कब बने हैं ये? ऑस्ट्रेलियन ओपन जीतने के बाद में क्या हो गए, ये दोनों ही मैथ्यू एबडन भी और रोहन बोपन्ना भी वर्ल्ड नंबर 1 की रैंकिंग पे आ गए हैं। और वर्ल्ड नंबर 1 रैंकिंग पे आने वाले मेंस डबल की कैटेगरी में रोहन बोपन्ना हो गए हैं क्या? सबसे उम्र दराज व्यक्ति, जो कितने 43 वर्ष की उम्र में सबसे ज्यादा वर्ष के क्या हो गए हैं, वर्ल्ड नंबर 1 हो गए हैं। ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ओपन इन्होंने किसके साथ में जीता है? मैथ्यू एबडन के साथ में 2024 में ही इन्होंने जीता है। ठीक है, आगे चलते हैं। He became the third Indian to win a men's double Grand Slam title after Leander Paes and Mahesh Bhupathi, while Sania Mirza is the only women mixed doubles winner. यानी कि ये जो आपके रोहन बोपन्ना है, ये भारत के तीसरे ऐसे व्यक्ति बन गए हैं जो ग्रैंड स्लैम के डबल्स का टाइटल जीत चुके हैं। सबसे पहले जो रहे हैं वो रहे हैं लिएंडर पेस और दूसरे रहे हैं महेश भूपति। महेश भूपति के बाद में तीसरी जो है, तीसरे जो हैं वो कौन बन गए हैं आपके? रोहन बोपन्ना बन गए हैं, जो ग्रैंड स्लैम जीत चुके हैं। ये दो ग्रैंड स्लैम्स जीत चुके हैं। आगे देखते हैं हम। और सानिया मिर्जा एकमात्र क्या है, ऐसी हमारी प्लेयर हैं जो मिक्स्ड डबल का खिताब जीत चुकी हैं। किसमें? टेनिस में या फिर ग्रैंड स्लैम्स में। तो ये चार नाम आप लोगों को याद होने चाहिए, लिएंडर पेस, महेश भूपति, सानिया मिर्जा और चौथे हैं आपके कौन? रोहन बोपन्ना। इसके बाद में अगला जो है ये है, this is Bopanna's second grand slam. ये दो बार ग्रैंड स्लैम का टाइटल जीत चुके हैं। पहला इन्होंने कब जीता था? 2018 का फ्रेंच ओपन इन्होंने जीता था, <clears throat> जो कि मिक्स्ड डबल्स के टाइटल के अंडर में इन्होंने जीता था। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। Forming an excellent team with <clears throat> Aisam ul Haq Qureshi of Pakistan, they were popularly known as Indo-Pak Express after winning 5 titles from 2010 to 2014. यानी कि, अ, पाकिस्तान के एसाम उल हक कुरैशी के साथ में बेहतरीन टीम बनाकर इन्हें क्या कहा जाता था? इंडो पाक एक्सप्रेस कहा जाता था। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, आप लोगों से कभी भी पूछा जा सकता है कि इंडो पाक एक्सप्रेस किसे कहा जाता था, है ना। टेनिस की दुनिया में इंडो पाक एक्सप्रेस किसे कहा जाता है? तो रोहन बोपन्ना जो भारत से हैं, और दूसरे कौन है? एसाम उल हक कुरैशी जो पाकिस्तान से हैं। इन दोनों की टीम ने 2010 से 2014 तक बहुत ज्यादा खिताब जीते हैं। टोटल कितने? 5 खिताब जीते हैं, और उसके बाद से इन्हें इंडो पाक एक्सप्रेस कहा जाता था। 2019 में उन्हें अर्जुना पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है, जो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के बाद भारत देश का दूसरा सबसे बड़ा सम्मान है। तो ये सब इंफॉर्मेशन है किसके बारे में? रोहन बोपन्ना के बारे में, जिन्होंने हाल ही में क्या किया है? टेनिस से संन्यास की घोषणा कर दी है। चलिए आगे चलते हैं। अगले जो व्यक्ति हमारे लिए महत्वपूर्ण हो जाएंगे वो हो जाएंगे ओम प्रकाश माथुर जी। और ये ओम प्रकाश माथुर जो हैं ये सिक्किम के 18वें गवर्नर के रूप में क्या कर चुके हैं? अपना शपथ ले चुके हैं। तो सिक्किम के कौन से नंबर के गवर्नर बन गए हैं ओम प्रकाश माथुर? 18वें क्रम के गवर्नर बन गए हैं। और इन्हें इससे पहले जो लक्ष्मण प्रसाद आर्य थे, र-, अ, लक्ष्मण प्रसाद आचार्य, ये क्या थे? सिक्किम के गवर्नर या फिर राज्यपाल थे। अगला बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और ये है कौन? अभिनव बिंद्रा। ओलंपिक ऑर्डर से नवाजे जाने वाले भारत के पहले व्यक्ति बन गए हैं कौन? Abhinav Bindra. Abhinav Bindra became first Indian to receive Olympic order. Olympic order which is the highest award given by IOC, यानी कि International Olympics Committee for meritorious service, यानी कि सर्वोच्च पुरस्कार है ये किसका? आईओसी का, अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक परिषद द्वारा दिया जाने वाला सराहनीय सेवाओं के क्षेत्र में सर्वोच्च क्या है आपका? अ, सम्मान है ओलंपिक ऑर्डर, और इसे पाने वाले भारत के पहले व्यक्ति बन गए हैं कौन? आपके अभिनव बिंद्रा, जिन्होंने भारत को एकल श्रेणी में पहला गोल्ड मेडल दिलाया था। कौन से वर्ष में दिलाया था ये आप लोगों को बताना है। अभिनव बिंद्रा, ठीक है। He Became India's first Olympic individual Olympic gold medalist at Beijing Olympics 2008। Very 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 important. जैसे ही आपके अभिनव बिंद्रा को क्या दिया जाता है, ओलंपिक ऑर्डर दिया जाता है, वैसे ही आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि उन्होंने किस कैटेगरी में और कब क्या किया था, गोल्ड मेडल हमारे लिए जीता था। तो उन्होंने शूटिंग में, उन्होंने शूटिंग में ही क्या किया था, 2008 के बीजिंग ओलंपिक्स में इंडिविजुअल कैटेगरी में, इंडिविजुअल कैटेगरी में ओलंपिक गोल्ड लेकर के आए थे। कौन? अभिनव बिंद्रा। इसके साथ ही जो दूसरा इंडिविजुअल आपका ओलंपिक, अ, गोल्ड है वो कौन ला, अ, लेकर के आए हैं हमारे लिए? ये है नीरज चोपड़ा, जो कि टोक्यो ओलंपिक 2020 में क्या किए थे, गोल्ड मेडल जैवलिन थ्रो में हमारे लिए लेकर के आए थे। तो ये दो हमारे पास में क्या है, इंडिविजुअल गोल्ड मेडल्स हैं भारत के ओलंपिक्स में। पहला अभिनव बिंद्रा बीजिंग ओलंपिक्स 2008 में, दूसरा नीरज चोपड़ा टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में। इसके बाद में जो महत्वपूर्ण हमारे लिए हैं वो हैं आपकी lieutenant general Sadhana Saxena. Lieutenant general Sadhana Saxena क्या बन गई हैं? भारतीय वायुसेना में 38 साल की सेवा के बाद दिल्ली में चिकित्सा सेवा सेना की महानिदेशक बन गई हैं। जो चिकित्सा सेव-, सेवा होती है सेना की, उसकी महानिदेशक यानी कि director general of medical services army, जिसका हेडक्वार्टर है कहां पर, न्यू दिल्ली में, वो बन गई है कौन? साधना सक्सेना। और ये बनने वाली ये पहली महिला हो गई है। तो लेफ्टिनेंट जनरल साधना सक्सेना पहली महिला है जिन्होंने क्या का पद ग्रहण किया है, director general of medical services army का पद ग्रहण किया है। आगे चलते हैं। कोई हमारे लिए ऐसे स्थान है जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, तो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है हमारे लिए चराईदेव मैदान, जो कि असम में है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि चराईदेव मैदान जो है इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में क्या कर लिया गया है, चिन्हांकित कर लिया गया है, यानी कि विश्व धरोहर सूची में इसे शामिल कर लिया गया है। असम के अहोम राजवंश, असम के अहोम राजवंश की अद्वितीय 700 साल पुरानी टीला दफनाने की प्रणाली चौ-, अ, चराईदेव मैदान को 26 जुलाई को आधिकारिक तौर पर संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यानी कि UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation का क्या किया गया है, फोर्टी थर्ड।
वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में भारत का इसे चिन्हांकित किया गया है, यानी कि संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में अंकित कर लिया गया है, जो प्रतिष्ठित सूचकांक में शामिल होने वाली भारत की तिरालीसवीं संपत्ति बन गई है। यानी कि चराईदेव मैदाम के इंक्लूजन के बाद में भारत में जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, विश्व धरोहर आपकी विश्व धरोहर की सूची है, उसमें कुल मिलाकर के अब तिरालीस प्रॉपर्टीज को क्या कर लिया गया है, इंक्लूड कर लिया गया है, है ना। मतलब अब अगर आप लोगों से पूछा जाए कि भारत में कितने विश्व धरोहर क्षेत्र है या फिर वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, तो आप लोग को बताना है कितना, 43। और जो फोर्टी थर्ड नंबर का है वो कौन है आपका, चराईदेव मैदाम। और ये क्या है, ये कब्रगाह है किसकी, जो असम के अहोम राजवंश थे उनकी एक कब्रगाह है। मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी वे अपने सभी लोगों को यहाँ पर ही क्या करते हैं, दफनाते हैं, है ना। और इसे 26 जुलाई को क्या किया गया है, यूनेस्को की विश्व धरोहर साइट में शामिल कर लिया गया है। खास बात यह है कि ये जो हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडिया के सेवन सिस्टर्स हैं उसका पहला वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि कल्चरल कैटेगरी का है। इसके अलावा दो और वहां पर वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, एक है काजीरंगा और दूसरा है मानक मानस। ये दोनों ही आपके क्या है, राष्ट्रीय उद्यान है, और ये दोनों को ही प्राकृतिक कैटेगरी में यानी कि नेचुरल कैटेगरी में क्या किया गया है, विश्व धरोहर साइट का इंक्लूड किया गया है। ये जो है चराईदेव मैदान, ये भी असम में ही है और इसे कल्चरल कैटेगरी में क्या किया गया है, शामिल किया गया है। ये ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है हमारे लिए। It was added to the list during 46th meeting of World Heritage Site या फिर World Heritage Committee at New Delhi this year, यानी कि 2024 में नई दिल्ली में वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी की 46वीं मीटिंग हो रही थी, जिसमें क्या किया गया है, चराईदेव मैदान को विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया है। It is first World Heritage Site of Northeast India under cultural category. Under cultural category, joining Kaziranga National Park and Manas National Park, which are listed under the natural category. कुल मिलाकर के तीन आपके क्या है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं।
कहां पर? नॉर्थ ईस्ट में, और तीनों के तीनों ही आसाम में है। पहला है आपका काजीरंगा नेशनल पार्क, दूसरा है आपका क्या, मानस राष्ट्रीय उद्यान, मानस नेशनल पार्क। ये दोनों आपका कौन सी कैटेगरी के हैं? प्राकृतिक कैटेगरी के या फिर नेचुरल कैटेगरी के हैं। जबकि जो चराईदेव मैदान है ये भी आपका असम में ही है, और ये कहाँ, ये कौन सी कैटेगरी का है? तो ये कल्चरल कैटेगरी का आपका क्या बन जाता है, विश्व धरोहर की सूची में शामिल हो जाता है। अब इसके साथ में जैसा कि हमने देखा, कुल मिलाकर के भारत में तिरालीस, फोर्टी थ्री वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हो जाती हैं, तिरालीस विश्व धरोहर स्थल हो जाते हैं, जिसमें से 35 जो है ये सांस्कृतिक रूप से है, यानी कि कल्चरल है। 35 क्या है? कल्चरल। सात आपके क्या है? प्राकृतिक यानी कि नेचुरल, और एकमात्र आपका मिश्रित रूप से है यानी कि मिक्स्ड कैटेगरी का है। और ये कौन सा है आपका? कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान या फिर कंचनजंगा, है ना। तो ये कुल मिलाकर के आपके विश्व धरोहर स्थलों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी हो गई। इसके बाद में हम अपने अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं, जो है क्या, important days, honours, reports and awards, यानी कि महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण दिन या फिर दिवस, सम्मान, रिपोर्ट और पुरस्कार। इन सभी इस टॉपिक में हम आगे बढ़ते हैं। विश्व प्राकृतिक संरक्षण दिवस, ये पहला है आपका वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे। प्रति वर्ष इसे 28 जुलाई को मनाया जाता है, है ना। 28 जुलाई को प्रतिवर्ष इसे मनाया जाता है। किसे? विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस, वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे। 2024 का जो थीम रहा वो रहा connecting people and plants, exploring digital innovation in wild life conservation. लोगों और पौधों को जोड़ना, वन्य जीव संरक्षण में डिजिटल नवाचार की खोज करना। ये इस साल का क्या रहा, थीम रहा। प्रतिवर्ष 28 जुलाई को मनाया जाता है विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस। अगला है आपके पास में, अच्छा इससे ही संबंधित कहां पर कंफ्यूजन होता है वो देख लेते हैं। ये है आपका क्या, प्रकृति संरक्षण यानी कि नेचर कंजर्वेशन। एक होता है हमारे पास में world environment day, world environment day यानी कि विश्व पर्यावरण दिवस, जिसे मनाया जाता है कब, 5 जून को, है ना। और तीसरा हमारे पास में होता है world environment protection day, world environment protection day यानी कि विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस। तो ये तीनों में हमको कंफ्यूज नहीं होना है। एक है आपका क्या, विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस, जिसे 28 जुलाई को मनाया जा रहा है। दूसरा है हमारे पास में विश्व पर्यावरण दिवस, जो 5 जून को मनाया जाता है। और तीसरा है हमारा क्या, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस।
और इसे मनाया जाता है कब? 26 नवंबर को। इस साल का जो विश्व पर्यावरण दिवस रहा 5 जून का, उसका जो थीम रहा वो रहा क्या? Our land our future, we are hashtag generation restoration. हमारी भूमि हमारा भविष्य, हम हैं हैशटैग जनरेशन रेस्टोरेशन। ये रहा है क्या? विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को जो मनाया गया था उसका। अगला है हमारे लिए जो महत्वपूर्ण दिवस इस हफ्ते मनाया गया है वो है आपका world day against trafficking in person, यानी कि मानव तस्करी के खिलाफ विश्व का दिवस, है ना। प्रति वर्ष इसे 30 जुलाई को मनाया जाता है। 2013 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक प्रस्ताव पारित किया था जिसके तहत 30 जुलाई को मानव तस्करी के खिलाफ विश्व दिवस के रूप में नामित किया गया था और घोषणा की गई थी ऐसा दिन मानव तस्करी से पीड़ित की मानव तस्करी के पीड़ितों की स्थिति के बारे में जागरूकता बढ़ाने और उनके अधिकारों के प्रचार का संरक्षण के लिए आवश्यक है। यानी कि 2013 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली द्वारा इसे अडॉप्ट किया गया था एक रिजोल्यूशन पास करके, और बोला गया था कि 30 जुलाई को हम प्रतिवर्ष क्या मनाएंगे? World day against trafficking in persons मनाएंगे, to raise awareness of the situations of victims of human trafficking and for promotion and protection of their rights. मेरे ख्याल से इसमें कुछ भी समझाने जैसा नहीं है, आप सभी समझ गए होंगे। चलिए आगे चलते हैं। ऑप्शन नंबर, माफ कीजिएगा, तीसरा जो हमारे पास में महत्वपूर्ण दिवस है ये है वैश्विक बाघ दिवस या फिर ग्लोबल टाइगर डे। वैश्विक बाघ दिवस या फिर global tiger day celebrated on 29th July every year. प्रति वर्ष 29 जुलाई को हर वर्ष हम क्या मनाते हैं? बाघ दिवस मनाते हैं। कैसा बाघ दिवस? वैश्विक बाघ दिवस। To raise awareness about the magnificent but endangered big cat, the day was founded in 2010 at Saint Petersburg Tiger Summit in Russia. यानी कि 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में एक टाइगर समिट किया गया था। उस समय इसकी आ, इसका गठन किया गया था कि 29 जुलाई को हम प्रतिवर्ष क्या मनाएंगे? वैश्विक बाघ दिवस मनाएंगे, ताकि इस शानदार लेकिन लुप्त प्राय बड़ी बिल्ली के बारे में जागरूकता को बढ़ाया जा सके, है ना। When the 13 tiger range countries came together to create TX2, The global goal to double the number of wild tigers by the year 2022, यानी कि 2010 में रशिया के सेंट पीटर्सबर्ग में एक टाइगर समिट ऑर्गेनाइज कराया गया था, जिसमें वे 13 देश शामिल हुए थे जहां पर टाइगर का मूवमेंट सबसे ज्यादा है या सबसे ज्यादा बाघ पाए जाते हैं। क्योंकि टाइगर्स क्या हो रहे हैं, विलुप्त प्राय एक बड़ी प्रजाति है बिल्लियों की, इसलिए ये जो 13 के 13 देश थे इन सभी ने एक संगठन बनाया जिसको हम बोलते हैं क्या, टी एक्स टू। और ये टी एक्स टू क्या है, टाइगर की, अ, जनसंख्या को दुगना करना 2022 तक, 2022 तक इसकी जनसंख्या को डबल करना इनका क्या था, मकसद था। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला जो हमारे पास में दिन है वो है वर्ल्ड वाइड वेब डे, यानी कि W W W day, world wide web day celebrated every year on first of August. First August को प्रतिवर्ष मनाया जाता है, किसके लिए? इंटरनेट के आविष्कार और उसके विकास को चिन्हांकित करने के लिए। 1989 में टिम बर्नर्स ली के द्वारा क्या किया गया था, वर्ल्ड वाइड वेब को क्या किया गया था, इनॉग्रेट किया गया था। और इस वर्ल्ड वाइड वेब में पहला जो वेबसाइट था वो कब बनकर तैयार हो गया था, तो उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे, नाइनटीन नाइंटी वन को पहला वेबसाइट क्या हो गया था, बनकर के तैयार हो गया था। तो ये वे सभी हमारे लिए महत्वपूर्ण दिवस रहे हैं जो हमारे लिए अगस्त के पहले हफ्ते में जानकारी के लिए जरूरी हैं। ठीक है, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं हम हमारे स्पोर्ट्स के सेक्शन में और देखते हैं स्पोर्ट्स में हमारे लिए क्या महत्वपूर्ण है। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है क्या, पेरिस ओलंपिक्स 2024 का आयोजन एवं समापन दोनों ही हो चुका है। क्या इसमें हमारे लिए महत्वपूर्ण रहता है, क्या भारत की इसमें स्थिति रही, क्या भारत ने यहाँ पर परफॉर्म परफॉर्म किया है, ये भी हम आज देखते हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 जिसको आधारिक आधिकारिक तौर पर 33वें ओलंपियाड के खेल के रूप में जाना जाता है, 26 जुलाई 2024 को शुरू हुआ और 11 अगस्त 2024 को समाप्त हुआ। यानी कि इन्हें ऑफिशियल रूप से किस नाम से जाना जाता है, गेम्स ऑफ थर्टी थर्ड ओलंपियाड के नाम से। ये जो पेरिस ओलंपिक था ये समर ओलंपिक था, समर ओलंपिक।
जो आपके ओलंपिक्स होते हैं ये दो रूपों में आप लोगों को देखने मिलते हैं, एक समर कैटेगरी होती है और एक विंटर कैटेगरी होती है। हर दो-दो साल में एक बार समर, एक बार विंटर, एक बार समर, एक बार विंटर होता है। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि दो समर ओलंपिक्स जो होते हैं, दो समर ओलंपिक्स के बीच में अगर समय कितना है आप लोगों से ये पूछा जाए तो ये कुल मिलाकर के चार सालों का होता है। चार साल के बाद में दो समर ओलंपिक के बीच में गैप होता है और इस बीच में इन दोनों के बीचों बीच में, यानी कि एक समर ओलंपिक से दो साल आगे और दूसरे समर ओलंपिक से दो साल पहले क्या होता है, तो एक विंटर ओलंपिक्स का आयोजन कराया जाता है। इस बार के जो, अ, समर ओलंपिक्स पेरिस में आयोजित कराए गए थे उनको आधिकारिक तौर पर क्या कहा जाता है, games of thirty third Olympiad commenced on 26 जुलाई को ये शुरू हुए हैं और 11 अगस्त को ये फाइनली क्या हो गए हैं, समापन इनका हो गया, इनकी क्लोजिंग सेरेमनी हो गई है। ये तीसरी बार था जब पेरिस ने क्या किया है, मेजबानी की है समर ओलंपिक्स की, और ये 100 साल बाद 1924 में हुआ था। पहले इसका पहले वाला जो, अ, संस्करण था समर ओलंपिक्स का जो पेरिस में आयोजित कराया गया था वो कब हुआ था, 100 साल बाद। तो ये क्या मना रहा है, सेंचुरी एक अपना सेलिब्रेट कर रहा है पेरिस ओलंपिक्स समर्स का, है ना। तीसरी बार पेरिस में क्या किया गया है, इसे आयोजन कराया गया है। आगे चलते हैं, ओलंपिक्स गे ओलंपिक गेम्स के बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। ओलंपिक खेल दुनिया की एकमात्र वास्तविक वैश्विक बहुखेल उत्सवपूर्ण एथलेटिक प्रतियोगिता है। ये बिल्कुल आप लोग इसको रट लेंगे। ओलंपिक खेल दुनिया की एकमात्र वास्तविक बहुखेल उत्सवपूर्ण एथलेटिक प्रतियोगिता है। The Olympic Games are world's only truly global multi sport celebratory athletics competition with more than 200 countries participating in over 400 events across the summer and winter games. The Olympics are where the world comes to compete, feel inspired and to be together. ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन खेलों में 400 से अधिक कार्यक्रमों में 200 से अधिक देशों के भाग लेने के साथ ओलंपिक वह जगह है, वह स्थान है जहाँ दुनिया प्रतिस्पर्धा करने, प्रेरित महसूस करने और एक साथ रहने के लिए आती है। ये जो ऑफिशियल डेफिनेशन है आपके पेरिस ओलंपिक गेम्स की, ओलंपिक्स इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी के साइट से ये डेफिनेशन उठाई गई है, इसलिए ये आप लोगों के लिए आईएमपी डेफिनेशन है। ठीक है, Olympic Games are organised biennially alternated between summer and winter, यानी कि ओलंपिक खेल हर दो सालों में गर्मियों और सर्दियों के बीच आयोजित की जाती है। यानी कि एक बार गर्मी, फिर दो साल बाद सर्दी, फिर एक, फिर दो साल बाद गर्मी, फिर दो साल बाद सर्दी। उदाहरण के लिए जो 2024 में हुआ पेरिस में, ये क्या था आपका? समर ओलंपिक था। 2022 में जो बीजिंग में आयोजित कराया गया था, ये हमारे लिए क्या था? विंटर ओलंपिक्स था। और जस्ट उसके पहले 2020 में जो समर ओलंपिक्स आयोजित कराए गए थे टोक्यो में, वो क्या थे? समर ओलंपिक्स थे, है ना। तो ये अल्टरनेट अल्टरनेट करता हुआ क्या होता है आपका, ओलंपिक्स को दो दो सालों में आयोजित कराया जाता है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि दो समर ओलंपिक्स के बीच में कितना समय का ड्यूरेशन रहता है, तो वो चार साल का रहता है। ये छोटी मोटी बातें आप लोग अपने से समझ करके चलते चलेंगे। अब देखिए, जो हाल ही में हालिया जो संस्करण रहा है, रिसेंट एडिशन, वो कौन सा एडिशन रहा है? समर ओलंपिक्स का ये रहा है कौन सा? तैतीसवां एडिशन। स्लोगन क्या रहा है? अब यहां से एक एक बात हमारे लिए महत्वपूर्ण होती जाएगी। स्लोगन क्या रहा है 2024 में हुए पेरिस ओलंपिक्स का? Games wide open. हिंदी में भी इसे गेम वाइड ओपन ही लिखेंगे। क्या लिखेंगे? Games wide open. ये इसका क्या रहा है? स्लोगन रहा है। कुल मिलाकर के 32 खेलों में 329 इवेंट्स हुए हैं। 332 खेलों के, माफ कीजिएगा, 32 खेलों के 329 इवेंट्स हुए हैं। लगभग साढ़े दस हजार एथलीट्स ने क्या किया इसमें पार्टिसिपेट किया है। और इंडिया से कुल मिलाकर के 117, वेरी इंपॉर्टेंट, इंडिया से कुल मिलाकर के 117 लोगों ने ओलंपिक्स में पार्टिसिपेट किया है। इसके बाद जो लोगो है इसके बारे में एक एक चीजें इंपॉर्टेंट है। कौन सा संस्करण है, लोगो क्या रहा है, कितने स्पोर्ट्स में कितने इवेंट्स हुए हैं, कितने एथलीट्स ओवरऑल रहे हैं और कितने एथलीट्स हमारे इंडिया से रहे हैं। इसके बाद में इसका लोगो क्या रहा है, एक एक बातें आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अब जो इसका लोगो है पहले इसको देख लेते हैं, फिर इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये है पेरिस ओलंपिक्स का लोगो। ये है आपका क्या, पेरिस ओलंपिक्स का लोगो। अब ये ऐसा नहीं होता कि कुछ को भी उठा करके लोगो बना दिया जाए, हर लोगो का एक मतलब होता है। इस लोगो का क्या मतलब है ये देख लेते हैं। The logo for Paris Olympics 2024 uniquely combines three symbols. तीन मुख्य प्रकार के क्या अ, आपके प्रतीकों को, तीन मुख्य प्रकार के प्रतीकों को जोड़ करके इसको बनाया गया है। सबसे पहला है गोल्ड मेडल, गोल्ड मेडल, दूसरा है आपका ओलंपिक फ्लेम और तीसरा है मैरियन स्वर्ण पदक, दूसरा है आपका क्या, ओलंपिक की मशाल या फिर ओलंपिक लॉ, और तीसरा है मैरियान, है ना। एक एक करके इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये वाला जो पोर्शन आप लोगों को देखने मिल रहा है ये पूरा का पूरा एक गोल्ड मेडल है, जिस गोल्ड मेडल में ये जो आपका फ्लेम नुमा आकृति बन रही है ये क्या है आपका, ओलंपिक की मशाल है, है ना। और तीसरा आपको यहाँ पर थोड़ा सा अगर ध्यान से देखेंगे तो चेहरा भी देखने को मिल रहा है, यहाँ पर ये होंठ देखने को मिल रहे हैं। ये है कौन, मैरियान, यानी कि मैरियन। हम जैसे भारत माता यानी कि भारत का हम पर्सोनिफिकेशन करते हैं किस रूप में, अपनी माता के रूप में हम देखते हैं भारत को, उसी प्रकार जो पेरिस है या फिर जो फ्रांस है वो अपनी, अपने देश को भी पर्सोनिफाई करता है और किस रूप में देखता है तो मैरियान, वो भी उनकी एक माता के रूप में ही वो लोग क्या करते हैं, मैरियान को देखते हैं। तो ये तीन चीजों को मिला करके बनाया गया है क्या, पेरिस ओलंपिक का जो लोगो है वो। एक तो गोल्ड मेडल है, दूसरा यहाँ पर आप लोगों को मशाल नुमा आकृति देखने मिल रही होगी जो ओलंपिक का क्या है, मशाल है, और तीसरा यहाँ पर चेहरा नुमा आकृति देखने मिल रही होगी जो है कौन, मैरियान। और मैरियान कौन है, तो फ्रांस की, अ, जो नेशन है उनका, उसका पर्सोनिफिकेशन है, ठीक है। <clears throat> इसके बाद में जो इसका मैस्कॉट है ये भी बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है, यानी कि शुभंकर जो है ये बहुत ज्यादा क्या हो जाता है, महत्वपूर्ण हो जाता है। और ये जो शुभंकर है ये क्या है, फ्राइजियन हैट है, ये फ्राइजियन हैट, यानी कि ये एक तरीका, एक तरीके का हैट होता है which symbolises rich heritage and culture of France, है ना। मतलब, अ, फ्रांस की संस्कृति और वहां की धरोहर को एक सिंबलाइज करने वाला हैट है फ्राइजियन हैट, जो बहुत समय से वहां पहना जाता है। और इसी का थोड़ा सा कार्टूनी वर्जन बना करके इसका शुभांकर बनाया गया था, जिसको हम बोले हैं क्या, फ्राइक, ठीक है। तो एक एक चीजें हमें ध्यान रखनी है। रिसेंट जो एडिशन हुआ है ये कौन सा एडिशन हुआ है, 33वां एडिशन हुआ है। स्लोगन क्या रहा है, गेम्स वाइड ओपन रहा है। 32 टोटल स्पोर्ट्स रहे हैं जिसमें 329 इवेंट्स हुए हैं। लगभग साढ़े दस हजार एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया, जिसमें इंडिया के कितने रहे, 117 रहे। लोगों में तीन चीजें रही हैं, एक गोल्ड मेडल जो आपकी विनिंग, आपकी जो स्पिरिट होती है उसको सिंबलाइज करता है, एक होता है ओलंपिक फ्लेम, दूसरा है, है ना, और तीसरा है क्या, मैरियन। और मैरियन क्या है, पर्सोनिफिकेशन ऑफ फ्रांस है। मैस्कॉट जो है, शुभंकर जो है वो है क्या, फ्रिग, जो कि ये क्या है, फ्राइजियन हैट है।
इसके बाद में जो उसकी ओपनिंग सेरेमनी हुई है, यानी कि उद्घाटन जो समारोह हुआ है, ये सीन नदी पर किया गया था, जो थोड़ा सा विवादों में भी रहा। सीन नदी के उद्घाटन, सीन नदी पर उद्घाटन सेरेमनी किया गया किसका? पेरिस ओलंपिक्स का। इसके बाद में जो भारत से फ्लैग बेयरर्स रहे हैं, यानी कि ध्वजारोहक रहे हैं, ध्वजावाहक रहे हैं, माफ कीजिएगा, भारत की ओर से जो ओपनिंग सेरेमनी हुई है, उद्घाटन सेरेमनी में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वो है आपकी पीवी सिंधु, पुसरला वेंकट सिंधु, और दूसरे हैं आपके अचंत शरद कमल। ये दोनों क्या रहे हैं? जो आपका उद्घाटन समारोह है उसके ध्वजावाहक रहे हैं। और वहीं पी आर श्रीजेश और मनु भास्कर, ये दोनों आपके समापन समारोह जो 11 अगस्त को हुआ उसमें क्या रहे हैं? ध्वजावाहक रहे हैं। ये बहुत ज्यादा, ये दोनों बातें तो एकदम आप लोगों को इंपॉर्टेंट याद होनी ही चाहिए, है ना। हालांकि ये जो हमारा ओलंपिक्स का सेक्शन है, मैं जितना छोटा से छोटा हो सके और जितना ज्यादा से ज्यादा इसमें से आउटपुट मिल सके, इस प्रकार से इसको बनाने की कोशिश कर रहा हूं। इसके बाद में आप लोगों को इसमें से तो कुछ भी नहीं छोड़ना है, यानी कि अभी तक हम जो कुछ भी पढ़े हैं ओलंपिक्स के बारे में, इसमें से तो कुछ भी छोड़ना ही नहीं है। ओवरऑल चैंपियन बनी है अमेरिका, जिसने पाए हैं कुल मिलाकर के 126 पदक। दूसरा बना है कौन? चीन, जो कौन सा इक्यानवे पदकों के साथ में दूसरे स्थान पर रहा। तीसरा रहा आपका जापान, जो 45 पदकों के साथ में रहा, और ऑस्ट्रेलिया रहा चौथे नंबर पर, जो तिरपन पदकों के साथ में चौथे स्थान पर रहा। भारत ने कुल छह पदक जीते हैं और भारत कौन से स्थान पर रहा है ओवरऑल? तो सेवेंटी फर्स्ट रैंक पर या फिर इकहत्तरवें स्थान पर भारत रहा है। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, आप लोगों को ये वाला जमाने के लिए आ सकता है। अमेरिका फर्स्ट, चीन second, Japan third, Australia fourth, और भारत रहा कौन से नंबर? इकहत्तरवें नंबर पर। अब देखते हैं पेरिस ओलंपिक में भारतीय प्रदर्शन कैसा रहा, मतलब भारतीय जो दल रहा 117 एथलीट्स का, उन्होंने किस तरीके से यहाँ पर प्रदर्शन किए हैं। केवल वो मुख्य बातें हम देखेंगे जो हमारे एग्जाम उपयोगी होंगी। It was largest ever representation of India at an Olympic events with 117 athletes participating, यानी कि आज तक का सबसे बड़ा प्रतिनिधित्व हमारा रहा है किसी भी ओलंपिक खेल में, जिसमें सबसे ज्यादा कितने लोग गए हैं? 117 लोगों ने इसमें भाग लिया है, जिसमें से भारत को कितने कुल मिलाकर के मेडल्स मिले हैं?
छह मेडल्स भारत को कुल मिलाकर के मिले हैं, जिसमें से एक सिल्वर है और पांच क्या है, ब्रोंज मेडल है। भारत ने इकहत्तरवें स्थान पर क्या किया है, खेलों में समापन किया, यानी कि इस साल भारत कौन से स्थान पर रहा है, इकहत्तरवें स्थान पर रहा है। जबकि जो टोक्यो का समर ओलंपिक्स हुआ था 2020 में, जिसमें नीरज चोपड़ा ने हमें गोल्ड दिलाया था, उसमें भारत कौन से स्थान पर रहा था, 48वें स्थान पर रहा था। ये दोनों ही बातें आपको याद होनी चाहिए। 2020 के टोक्यो ओलंपिक्स में, टोक्यो समर ओलंपिक्स जो जापान में आयोजित कराए गए थे, उसमें भारत का स्थान रहा था 48वां। लेकिन जो 2024 पेरिस में आयोजित कराया गया है सरम, समर ओलंपिक्स, <clears throat> माफ कीजिएगा, समर ओलंपिक्स, उसमें भारत का स्थान जो रहा है वो कितना रहा है, इकहत्तरवां स्थान इसमें रहा है। ये वो लोग हैं जिन्होंने क्या जीता है, मेडल्स जीते हैं। जो सबसे पहले हैं वो है नीरज चोपड़ा ने क्या जीता है, रजत पदक जीता है, यानी कि सिल्वर मेडल यहां पर जीता है किसने, नीरज चोपड़ा ने। कौन सा पदक जीता है भैया, सिल्वर मेडल जीता है। किसमें जीता है, जेवलिन थ्रो में जीता है। मनु भास्कर ने दो मेडल जीते हैं, एक इंडिविजुअली वो जीती हैं किसमें, 10 मीटर एयर पिस्टल में विमेन्स की कैटेगरी में, दूसरा उन्होंने जीता है मिक्स्ड कैटेगरी में, 10 मीटर एयर पिस्टल के मिक्स्ड कैटेगरी में सरबजोत सिंह के साथ में इन्होंने क्या जीता है, ब्रोंज मेडल जीता है। यानी कि दो मेडल जीत गए ब्रोंज के, किसने, मनु भास्कर ने, एक सरबजीत, सरबजोत सिंह ने जीत लिया कौन सा, ब्रोंज मेडल। इसके बाद में स्वप्निल हमारे पास में कुसाले हैं जिन्होंने क्या जीता है, ब्रोंज मेडल जीता है मेंस 50 मीटर राइफल 3 पोजीशंस में। भारतीय टीम जो है हॉकी की, उसने भी क्या जीता है, ब्रोंज मेडल जीता है मेंस फील्ड हॉकी में। और अमन शहरावत ने ब्रोंज मेडल जीता है किसमें, मेंस फ्री स्टाइल 57 किलोग्राम रेसलिंग में। तो ये हमारे वो छह मेडल्स हैं जो हमने इस बार जीते हैं। नीरज चोपड़ा ने सिल्वर मेडल, मनु भास्कर ने दो दो आपके क्या ब्रोंज मेडल, और सरबजोत सिंह ने एक ब्रोंज मेडल, स्वप्निल कुसाले ने एक ब्रोंज, टीम इंडिया ने एक ब्रोंज, हॉकी टीम इंडिया ने, और अमन शहरावत ने भी एक ब्रोंज मेडल यहां पर जीता है।
अब यहाँ से और ज्यादा महत्वपूर्ण बातें एक एक करके आएंगी, आप लोगों से स्टेटमेंट वाले सवाल यहाँ से बनेंगे। Neeraj Chopra secured a silver medal in javelin throw with a throw of 89.5, 89.45 meters तक इन्होंने भाला फेंक कर का क्या किया है, जैवलिन थ्रो में इन्होंने एक सिल्वर मेडल जीता है। दूसरे स्वप्निल जो कुसाले हैं, इन्होंने ब्रोंज मेडल जीता है, लेकिन कौन से में, कौन सी कैटेगरी में या फिर कौन से इवेंट में इन्होंने जीता है, 50 मीटर राइफल 3 पोजीशंस के इवेंट में इन्होंने ये, अ, ब्रोंज मेडल जीता है। और इस इवेंट में ये ब्रोंज मेडल जीतने वाले या फिर कोई भी मेडल जीतने वाले भारत के पहले व्यक्ति बन गए हैं। कौन? स्वप्निल कुसाले। यानी कि जो 50 मीटर राइफल 3 पोजीशंस का इवेंट होता है, इसमें आज से पहले तक हमें कोई मेडल नहीं मिला था। स्वप्निल ने ब्रोंज दिला करके यहाँ का सूखा खत्म किया है, यानी कि ये पहले व्यक्ति बन गए हैं जो इस कैटेगरी में, इस इवेंट में, अ, एक मेडल लेकर के आए हैं। इसके बाद में मनु भास्कर जो रही हैं, मनु भास्कर जो रही हैं, है ना, तो जो ये मनु भाकर रही हैं, ये भारत की पहली महिला बन गई हैं जिन्होंने एक क्या शूटिंग में एक मेडल जीता हो। मनु भाकर ने 2-3 रिकॉर्ड्स बनाए हैं। पहला रिकॉर्ड इन्होंने ये बनाया है कि ये भारत की पहली महिला बन गई हैं जिन्होंने शूटिंग में क्या मिला है, एक मेडल जीता है। इससे पहले तक केवल पुरुषों ने ही शूटिंग में क्या जीता है, मेडल जीता था। मनु भाकर पहली क्या बन गई है, महिला बन गई हैं जिन्होंने शूटिंग में मेडल हासिल किया है। कौन सा मेडल हासिल किया है, ब्रोंज मेडल हासिल किया, हासिल किया है। साथ ही वो आपका, अ, स्वतंत्र भारत की पहली ऐसी एथलीट बन गई हैं जिन्होंने एक ही ओलंपिक्स में 2 मेडल जीत लिया है। आज तक कभी भी ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं रहा है भारत के स्वतंत्रता के बाद से जिसने एक ही ओलंपिक में 2 मेडल जीते हों। तो एक तो पहली महिला बन गई है जिन्होंने शूटिंग में क्या पा गया है, एक मेडल जीता है, और साथ में ये 2 मेडल जीतने वाली भारत, स्वतंत्र भारत की पहली क्या बन गई है, एथलीट बन गई हैं। और इन्होंने एक पाया है मेडल किसमें, इंडिविजुअल कैटेगरी में इन्होंने सिक्योर किया है, और दूसरा इन्होंने मिक्स्ड कैटेगरी में क्या सिक्योर किया है, मेडल सिक्योर किया है, किसके साथ में, सरबजोत सिंह के साथ में। Highest medal tally in shooting for India till date, यानी कि आज तक का हमारा शूटिंग में सर्वाधिक मेडल हमने पाए हैं। और कितने कुल मिलाकर के हमें मेडल्स मिले हैं शूटिंग में, इस बार 3 मेडल्स मिले हैं जो सर्वाधिक रहे हैं आज तक के इतिहास में। Indian hockey team won bronze medal at men's hockey.
है ना। तो मनु भाकर क्या बन गई है? ओलंपिक निशानेबाजी पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला बन गई है और एक ही खेल में दो पदक जीतने वाली स्वतंत्र भारत की पहली एथलीट बन गई। भारत ने आज तक निशानेबाजी में सबसे ज्यादा अधिक पदक पाए हैं इस बार 2000 किसमें 24 में। स्वप्निल कुसाले जो रहे हैं, इन्होंने 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन स्पर्धा में ब्रोंज मेडल जीता है और इस इवेंट में एक भी मेडल आज तक भारत को नहीं मिला था। ये पहला मेडल है जो स्वप्निल कुसाले द्वारा लाया गया है। एक दो ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में हमें पता होना चाहिए। विनेश फोगट जो फोगाट जो हमारी बहुत फेवरेट रेसलर है हमारे पूरे देश की, हर व्यक्ति के मुंह में इनका नाम रहता है विनेश फोगट का। फाइनल्स में पहुंच गई थी ये 50 केजी कैटेगरी की और आखिरी में केवल 100 ग्राम एक्स्ट्रा होने के कारण इन्हें 50 किलोग्राम की जो कैटेगरी की रेसलिंग थी विमेन्स की, उसके फाइनल से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। बहुत ही ज्यादा हार्ट ब्रेकिंग पिक्चर्स इनकी सामने आई इंटरनेट पर, पूरा देश दुखी हुआ इस चीज से। इसके बाद इन्होंने अपने रेसलिंग से संन्यास की भी घोषणा कर दी है। इसके बाद में दूसरे जो हमारे रहे हैं, ये रहे हैं लक्ष्य सेन। लक्ष्य सेन जो रहे हैं, he became the first Indian badminton player to reach semifinals of Olympics, यानी कि सेमीफाइनल्स में पहुंचने वाले लक्ष्य सेन पहले क्या बन गए हैं, भारतीय बैडमिंटन प्लेयर बन गए हैं। इसके बाद में सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी जो रहे हैं, ये क्वार्टर फाइनल्स में पहुंचने वाले पहले क्या बन गए हैं, पहले डुओ बन गए हैं या फिर पहली टीम बन गई है। और सात्विक साईराज, चिराग शेट्टी जो है, ये भी हमारे स्टार शटलर्स हैं, यानी कि बैडमिंटन के प्लेयर्स हैं। और बड़े ही नाटकीय ढंग से जर्मनी की टीम जब वॉकआउट कर जाती है तब इन्हें क्या मिल जाता है, अचानक से इन्हें पता चलता है कि ये क्या हो गए हैं, क्वार्टर फाइनल्स में सेलेक्ट हो गए हैं, है ना। तो क्वार्टर फाइनल्स में पहुंचने वाली जो पहली हमारी टीम है वो कौन सी है, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की। लक्ष्य सेन पहले ऐसे बैडमिंटन प्लेयर हैं जो सेमीफाइनल्स तक पहुंच गए हैं किसी ओलंपिक गेम्स की। और आज तक का जो भारत का सबसे बेहतरीन प्रदर्शन रहा है ओलंपिक्स में, वो रहा हमारा कब, जो टोक्यो ओलंपिक्स हुए थे 2020 में, इसमें हमारे भारतीय दल का सबसे बढ़िया क्या था, प्रदर्शन था, जिसमें हमें कुल मिलाकर के 7 मेडल्स मिले थे और एक गोल्ड मेडल मिला था, नीरज चोपड़ा के द्वारा दिलाया गया था।
और उस समय जो भारत का ओवरऑल स्थान था वो कौन सा था? अड़तालीसवां स्थान पर भारत रहा था, ठीक है। तो ये हमारे लिए ओलंपिक्स की वो महत्वपूर्ण चीजें हैं जो हमें जानना जरूरी था। अब आगे चलते हैं, टी ट्वेंटी एशिया कप 2025। 2025 में टी ट्वेंटी एशिया कप होने जा रहा है, जिसका आयोजन कराया जाएगा कहां पर? भारत में। भारत को 34 सालों बाद मेजबानी मिली है किसकी? टी ट्वेंटी एशिया कप 2025 की, है ना। Organised by Asian cricket council, यानी कि एशियाई क्रिकेट आपका जो आ, समिति होती है, एशियाई क्रिकेट परिषद जो होता है, उसके द्वारा आयोजित कराया जाता है क्या? टी ट्वेंटी एशिया कप का। और 2025 में हमें 34 साल बाद इसकी मेजबानी मिली है। इसके पहले जो हमारे पास में हम खेले थे वो कौन सा, आ, माफ कीजिएगा, जो पहला संस्करण खेला गया था एशिया कप का, वो खेला गया था कब? उन्नीस सौ चौरासी में पहला संस्करण खेला गया था। किसके द्वारा आयोजित कराया जाता है? एशियाई क्रिकेट परिषद के द्वारा आयोजित कराया जाता है। तीसरा जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है वो 2024 की महिला टी ट्वेंटी एशिया कप, 2024 महिला ट्वेंटी ट्वेंटी एशिया कप जो रही है उसका नौवां संस्करण हाल ही में आयोजित कराया गया था। कौन सा संस्करण? नौवां संस्करण आयोजित कराया गया था, जो कि एशियाई क्रिकेट परिषद द्वारा ही आयोजित कराया गया था, जिसमें श्रीलंका ने भारतीय महिला टीम को हराकर एशियाई कप का अपना पहला खिताब जीता है। श्रीलंका ने 2024 में हुए महिला टी ट्वेंटी यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी एशियाई कप का खिताब जीत लिया है भारत को हरा करके, और ये खिताब उन्होंने पहली बार जीता है। किसने? श्रीलंका ने। ठीक है, चलिए <clears throat> फाइनली हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है क्या? विविध या फिर मिसलेनियस नोमैडिक फेस्टिवल। हाल ही में लेह, <coughs> माफ कीजिएगा, लेह जो लद्दाख की एक क्या है, राजधानी है, लद्दाख यूनियन टेरिटरी की राजधानी है, वहां पर आयोजित कराया गया था नोमैडिक फेस्टिवल, खाना बदोश उत्सव, और ये आयोजित कराया गया था चौथी बार, यानी कि ये fourth edition of nomadic festival आयोजित कराया गया था। कहां पर कराया गया था? चिब्रा, कारग्याम, चांगथांग, लेह लद्दाख में आयोजित कराया गया था, जो दो दिनों तक यहां पर रहने वाली खाना बदोश चांगथांग माफ कीजिएगा, चांगपा नामक आपकी खाना बदोश जो ट्राइब है, चांगपा नामक जो ट्राइब है जो कहाँ रहती है, लद्दाख में रहती है, एक खाना बदोश ट्राइब है, नोमैडिक ट्राइब है। इनके कल्चरल हेरिटेज को शोकेस करने के लिए यहाँ पर चौथा क्या कराया गया था, खाना बदोश उत्सव मनाया गया, यानी कि नोमैडिक फेस्टिवल मनाया गया। कहाँ पर मनाया गया है? ये जो स्थान है इसका नाम है आपका चिबरा कारग्याम चांगथांग, जो कहाँ पर है, लेह में है। और लेह के, लेह कहाँ पर है, लद्दाख में है, है ना। और दो दिनों का ये क्या रहा है, जीवंत उत्सव के बाद 28 जुलाई को संपन्न हुआ। इस क्षेत्र में रहने वाले चांगपा जनजाति की खाना बदोश जीवन शैली को दर्शाने के लिए या दुनिया के सामने शोकेस करने के लिए इसका आयोजन कराया गया था। बहुत ही सुंदर एक आयोजन यहाँ पर आयोजित किया गया था। तो अगस्त हाँ, महीने के पहले हफ्ते में हमारे लिए जो महत्वपूर्ण समसामयिकी रही, आज हमने उसको डील किया है। कौन से स्तर के, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के। छत्तीसगढ़ स्तर का हमने कल डील कर चुका है, उसके एमसीक्यूज भी हमने सॉल्व कर लिया है। कल हम इसके ऊपर, यानी कि आज जो हमने डील किया है इसके ऊपर हम लेकर के आएंगे आपके लिए क्या एमसीक्यूज। हमारे चैनल पर बने रहिए, अपने एग्जाम में एक्सेल कीजिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।